Welcome friends, 23 मई 2020 को मॉर्निंग अपडेट में शिक्षा संबंधित सारे न्यूज़ के साथ अवेलेबल हूँ। पहली खबर, बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट का इंतजार कर रहे 15 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट और उनके पेरेंट्स के लिए है। कल भी रिजल्ट जारी नहीं किया गया, अब रिजल्ट के लिए बच्चों को करना पड़ेगा सोमवार तक के लिए इंतजार। जी हाँ दोस्तों, कल आयोग की तरफ से एक डेडलाइन जारी किया गया है कि अगले 3 से 4 दिन वो किसी भी वक्त रिजल्ट जारी कर सकते हैं। हालांकि सोमवार तक जो संभावना व्यक्त की जा रही है सारे एक्सपर्ट के द्वारा कि सोमवार देर शाम तक या रात तक आपको रिजल्ट जारी कर दिया जा सकता है। हालांकि इस बीच में भी किसी वक्त जारी किया जा सकता है। इस बीच आपको कल भर दिन यानी कि शुक्रवार के भर दिन आपको देर रात तक अफवाहों का बाजार गर्म रहा। उसी के संबंध में ये न्यूज़ है। देखिए यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि बिहार बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट 2020 रिजल्ट को लेकर शुक्रवार दिन भर अटकलों का दौर चलता रहा। बिहार बोर्ड भी रिजल्ट की तैयारी में व्यस्त रहा। देर शाम तक रिजल्ट जारी नहीं हुआ। अभी रिजल्ट का काम अंतिम चरण में है। इसी बीच करीब रात के 11:50 एक फर्जी लिंक आ गया था। जी हाँ दोस्तों, वो लिंक मेरे पास भी आया था, वो फर्जी लिंक था और इसके वजह से जितने भी स्टूडेंट थे उनमें बिल्कुल अफवाहों की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। इसीलिए आप लोग किसी भी अफवाह पर ध्यान नहीं दें। आप कंफर्म हो जाएं कि जब भी रिजल्ट आएगा वो आपके BSEB का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी पे आएगा और लिंक वहीं पे एक्टिव होगा। बाकी किसी चीज़ पर ध्यान नहीं दें, सोमवार तक का इंतजार कर लें और आपको रिजल्ट जब भी आएगा तो वो देर रात आएगा, 7 बजे या 8 बजे के बाद ही होगा, क्योंकि आयोग ने ऐसा कहा है कि दिन में रिजल्ट जारी करने पर सोशल डिस्टेंसिंग नियम का वायलेशन होगा, लोग यहाँ वहाँ जाएंगे। तो कंफर्म हो जाइए, निश्चिंत हो जाइए कि अगले 3 से 4 दिन किसी भी वक्त आपको जारी किया जा सकता है। हालांकि आप रेगुलर BSEB का वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। सोमवार जो नया टेंटेटिव डे बताया जा रहा है कि अगले सोमवार को ये रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। दूसरी खबर SSC से है। जी हाँ दोस्तों, जितने भी कैंडिडेट थे जो SSC के एग्ज़ाम दिए थे +2 लेवल का और उनका बीच में एग्ज़ाम रुक गया था, उसके संबंधित ये बहुत ख़ास खबर है। अब स्पष्ट हो गया है कि 1 जून के बाद SSC करेगी परीक्षाओं की तिथि की घोषणा। पूरा न्यूज़ समझते हैं। देखिए, SSC ने combined higher secondary level exam CHLA junior engineering JE stenograph grade COD की परीक्षा तिथि बाद में जारी की जाएगी। 31 मई जो डेडलाइन है आपका लॉकडाउन का, तो उसके बाद 31 मई SSC बैठक कर हालात की समीक्षा करेगी। समीक्षा के बाद भर्ती परीक्षाओं की नई तिथि जारी की जाएगी। SSC अपनी लंबित सभी भर्ती परीक्षाओं की तिथि 1 जून के बाद ही जारी करेगा। यानी कि जो एग्ज़ाम बीच में रुक गए थे, आपको पता है कि मार्च में बहुत स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था SSC का, जो कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का था, +2 लेवल का था, और उनका एग्ज़ाम बीच में ही रुक गया था और अन्य एग्ज़ाम भी रुक गए थे लॉकडाउन के कारण, कोरोना इफेक्ट के कारण। तो अब 31 मई के बाद समीक्षा उपरांत 1 जून को सारे परीक्षाओं की तिथि घोषित कर दी जाएगी। तो ये बहुत सुखद और अच्छी खबर है कि 1 जून के बाद संभावित है कि आपको नई तिथि आपको मिल जाएगा कि एग्जाम्स कब होने वाले हैं। तीसरी खबर BPSC के कैंडिडेट से है। जितने भी कैंडिडेट थे जो विज्ञापन संख्या 4/2020 यानी कि 31वीं न्यायिक सेवा प्रतियोगी परीक्षा के फॉर्म भर चुके थे या भरने वाले थे, उनसे संबंधित है। इनके लिए करीब 221 पोस्ट पर आवेदन आमंत्रित किया गया था। 31वीं बिहार न्यायिक सेवा बहुत ही प्रेस्टिजियस एग्जाम है, तो उसके संबंध में आपको डेट एक्सटेंशन मिला है फॉर्म भरने के लिए। देखिए, पहले जो पूर्व निर्धारित रजिस्ट्रेशन की तिथि थी पहले 12/3 से लेकर 28/3 थी, उसको विस्तारित किया गया था 5/5 तक। अब पुनः उसको विस्तारित कर दिया गया है 3 जून 2020 तक, यानी कि 3 जून 2020 तक आप कर सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। शुल्क जमा करने के लिए आपको 8/6/2020 यानी कि 8 जून तक का समय दिया गया है। वहीं ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने के लिए आप 15 जून तक इस प्रक्रिया को कर सकते हैं। तो नया तिथि है आपको 3/6, 8/6 और 15/6। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, शुल्क जमा और फॉर्म भरने की। तो 31वीं न्यायिक सेवा से संबंधित ये पूरा का पूरा विवरण है और इस चीज़ को आप कर सकते हैं कहाँ जाकर, तो www.bpsc.bih.nic.in पर। तो ये BPSC संबंधित न्यूज़ था जो न्यायिक सेवा के लिए एलिजिबल हैं या फॉर्म भरना चाहते हैं। चौथा अपडेट आपको बिहार के जितने भी पॉलिटेक्निक कैंडिडेट हैं, पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं उनके लिए और ITI करना चाहते हैं उनके लिए है। अब उन लोगों को फॉर्म भरने के डेट में एक्सटेंशन मिल गया है। अब ऑनलाइन आवेदन या रजिस्ट्रेशन करने की तिथि आपको 9 जून कर दिया गया है, ठीक है ना। इसमें आपको BCC के अंतर्गत जो छात्र छात्राएं एडमिशन लेना चाहते हैं कृषि, फार्मेसी, नर्सिंग वो अन्य प्रवेश परीक्षाओं में, यानी कि पॉलिटेक्निक की बात की जा रही है। और साथ ही साथ आपको ITI के लिए भी आपको 9 जून तक आवेदन कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं उनके सारे के सारे ये जो है नोटिफिकेशन है, यहाँ पे आप देख लीजिए। ये आपको ये देखिए ITI के लिए संबंध में है, इसका भी डेट आपको 9 जून तक कर दिया गया है। वहीं अब देखते हैं ये पॉलिटेक्निक के लिए है। पॉलिटेक्निक के लिए भी आपको देखिए 9 जून तक कर दिया गया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए। उसके बाद और प्रक्रियाएं हैं, आपको 11 तक फॉर्म भर सकते हैं, 12 तक आप एडिट कर सकते हैं। तो ये सारी प्रक्रियाएँ हैं। उसके बाद फार्मेसी के लिए देखिए यहाँ पे पार्ट टाइम फार्मेसी के लिए भी आपको, पैरामेडिकल के लिए भी सेम प्रोसेस है, आपको बढ़ाकर कर दिया गया है 9/6। तो फार्मेसी, पैरामेडिकल, पॉलिटेक्निक और ITI तीनों के लिए अब डेट एक्सटेंड कर दिया गया है, फॉर्म भरने का आखिरी मौका मिला है। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं इसमें, जो कैंडिडेट करना चाहते हैं वो चूके नहीं, हर हाल में फॉर्म भर लें 9/6/15 से पहले।